नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ कि आप अपने कामों में व्यस्त होंगे। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि आने वाली वीडियो जो होंगी कुछ अलग तरीके से होंगी, कुछ ब्लॉग टाइप की होंगी। तो मैंने दोस्तों इसमें कुछ ऐसा ही कोशिश किया है कि अपने क्षेत्र का यहाँ पर हम दिखाना चाहते हैं आपको कि मेरे वहाँ जो है अक्सर ज़्यादातर किसान जो है वो गन्ने की खेती करते हैं और इस समय जो गन्ने में काम चल रहा है काफ़ी अधिक किसान मेरे क्षेत्र में व्यस्त हैं। यहाँ तक कि ना तो लेबर मिल रही है, यानी लेबर भी इस समय काम करने को तैयार नहीं, क्योंकि वो जो बड़े किसान होते हैं, बड़े किसानों में वो लेबर व्यस्त हैं। अब छोटे किसान और मंझोले किसान हैं, इनको सबसे बड़ी समस्या इस समय यही होती है कि जो उनको खेत में काम करने होते हैं तो कई तरह के काम उनके पास आ जाते हैं। जैसे मैं यदि आपको खुद का एक्सपीरियंस बताऊँ तो इस समय क्या रहता है कि जो चीनी मिल मेरे क्षेत्र का है वो भी काफ़ी किसानों को एक तरह से कह सकते हैं कि परेशान करने की कोशिश करता है, क्योंकि शुरुआत में वो पर्ची धीरे धीरे निकालता है और इस टाइम पर अक्सर देखा होगा कि लगभग सभी जगह के चीनी मिल बंद हो चुके होंगे। आप यदि ऐसे क्षेत्र में रहते हैं जहाँ पर चीनी मिल लगा है तो आप बता सकते हैं कमेंट में कि आपके वहाँ चीनी मिल खुला है या बंद हो चुका है। तो मेरे वहाँ जैसा कि अप्रैल में शायद मई में भी चीनी मिल ना बंद हो, तो जिस कारण से पर्ची भी काफ़ी लगातार वो भेज रहा है और एक तरफ गन्ने की छुलाई ख़ास तौर से इस टाइम पर यानी अप्रैल महीने में आपको पता है किसानों के लिए कितनी बड़ी समस्या होती है, जहां पर लेबर भी मिलना आसान नहीं है। और दूसरी तरफ आपको यहाँ पर हम पीछे दिखा दें तो शायद सही से दिखाई ना पड़ रहा हो, ये गेहूं लगा है तो गेहूं की भी कटाई अभी चार से पाँच दिन के बाद चालू हो जाएगी। और आपको यहाँ पर पीछे हम दिखा दें तो यहाँ पर कुछ किसान भाई गन्ने, पेड़ी गन्ने की गुड़ाई कर रहे हैं, तो पौध गन्ने की भी गुड़ाई चालू है। तो ऐसे मिला करके काफ़ी ज़्यादा काम हो गए और ऐसे कामों में किसान वो परेशान होते हैं जो छोटे किसान होते हैं, क्योंकि एक तो उनके पास छोटी सी एरिया होती है, ज़्यादा कुछ काम एकदम रहता नहीं है और अचानक इस टाइम पर सब काम तो करना संभव नहीं है। और ज़्यादातर मेरे क्षेत्र में जो किसान हैं वो एक एकड़ से कम खेती है उनके पास। अब खुद समझ सकते हो कि एक एकड़ से कम खेती वाला किसान के पास एकदम से बहुत ज़्यादा काम आ जाए तो ना तो वो लेबर को हायर कर सकता है, क्योंकि यार लेबर वो हायर करेगा तीन सौ रुपये, ढाई सौ रुपये, चार सौ रुपये ऐसे खर्च हो जाता है प्रति लेबर। तो उसका ढेर सारा पैसा जो उसने बचत की है कुल मिलाकर के एक एकड़ में थोड़ा बहुत जो आगे पूरे साल में लगभग थोड़ा बहुत खर्च चलाने के लिए, तो वो सारा का सारा पैसा तो वो लेबर को दे देगा। बाकी आपको ये भी पता है किसानों को कितनी मेहनत लगती है किसी भी फसल को उगाने में, लगभग तीस से पैंतीस प्रतिशत तक तो किसानों का खर्च ही हो जाता है, ख़ासतौर से जो छोटे किसान हैं, क्योंकि छोटे किसान जहाँ पर उनके पास खुद के साधन नहीं होते हैं। बैलों को भी रखना आज के समय में काफ़ी मुश्किल है। हाँ, कुछ दो चार परसेंट ऐसे होंगे जो बैलों को रखते होंगे। तो छोटे किसानों के पास सबसे बड़ी समस्या है कि वो किराए से भी काम पूरा चलाते हैं। जैसे भाड़े का जैसे ट्रैक्टर वगैरह है तो उनसे खेत जुताई करवाए या कुछ भी काम है तो वो जैसे बड़ा किसान है जिसके पास खुद का ट्रैक्टर है तो वो तो किसान जो है डीजल डाल करके अपना काम चला लेगा, लेकिन छोटा किसान वहीं पर दुगना खर्च करता है क्योंकि उसको जो भाड़ा देना पड़ता है वो लगभग दुगने डीजल जो पड़ता है दुगने से भी ज़्यादा उसको खर्च करना पड़ता है। और उस टाइम पर जहाँ पर लेबर भी ढूंढना पड़ता किराए के लिए साधन ना उपलब्ध हो पाने के लिए किराए के लिए भी वो अपना समय बर्बाद करता। तो ऐसे कुल मिला करके हम कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा परेशानी ऐसे किसानों को होती है। तो यदि बड़े एरिया में जो किसान करते हैं, जैसे बड़े किसान हैं तो बड़े किसानों में इतनी समस्या तो आ, आनी नहीं है, क्योंकि उनके पास सबसे पहली चीज़ तो वो लेबर की आवश्यकता यदि है तो उनको आसानी से लेबर भी मिल जाता है, थोड़ा पैसा बढ़ा करके भी दे सकते हैं। लेकिन जहाँ पर छोटा किसान और मंझोला किसान है उनके पास सबसे बड़ी यही समस्या आती है कि वो लेबर को इतने ज़्यादा हायर नहीं कर सकता, तो इसलिए स्वयं अपने आप काम करना पड़ता। दूसरी चीज़ जो सबसे बड़ी समस्या आती है कि उनके पास कोई साधन नहीं होते हैं, जो भी काम करवाना होता है किराए से काम करवाना होता है तो उसको काफ़ी अधिक खर्चा हो जाता है और ऐसे ज़्यादा खर्चे से उसकी बचत नहीं हो पाती है, जिसके कारण मेरे क्षेत्र में जो किसान है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान रहता है। और ख़ास तौर से ऐसे टाइम पर जहाँ पर तेज़ धूप पड़ती, किसान सही से काम नहीं कर सकता, लेबर भी सही से नहीं मिल पाती है और लागत भी काफ़ी अधिक बढ़ जाती है। तो क्या आपके क्षेत्र में भी ये ऐसी समस्याएँ हैं? तो दोस्तों हमें कमेंट में बताइए। और एक चीज़ दोस्तों हम यहाँ पर कहना चाहेंगे कि मैं इस तरह के यानी इस टाइप के ब्लॉग बनाने का मेरा यही मकसद है कि जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ऐसी सूचनाएँ पहुँचें। हो सकता है किसान की अहमियत कुछ समझे, सरकार भी कुछ वैल्यू समझे और सरकार भी कुछ ऐसे लचीलेपन में आए कि हाँ कुछ ऐसी व्यवस्था करे कि जिससे छोटे किसान और मंझोले किसान हैं उनको कहीं ना कहीं लाभ हो। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा भाइयों तक शेयर भी कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।